मंग ये वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आते मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजाएगी ये ना कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुठ हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्यूंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा परिवार का सबसे लाइक लाड़ला हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था पैसे नहीं ले सकते जी दादी केती है इससे शफा चली जाती है क्या तुमिन उक्री कर रहोगे बंदूग मिलेगी जी तो धंडा बगएड़ा सच धजबन ठन चले किधर बदली हुई है कैसे आज ये नजर अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वो और एक दिन उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी कॉट सरगी पिशे कानी सुनी है चिपचप सुन आपके गाव में दिल लग गया जी राज आती लग्कियों को ना रोपने से सार फट जाते हैं नकुगडा ही है कानुन से बढ़कर कुछ नहीं होता है अगर तुझे तकलीफ का अशास नहीं है सिर्फ अपने बारे में सोचो तो सच में फिरंगी होती है वक्त आगया हीरे जैसे कुछ तैसा दिखाने का अगर तुझे खातर लड़ जातू अपनी जित पे घर जातू तुझे खातर लड़ जातू अपनी जित पे घर जातू तु सच्चा जंगी नहीं फिरंगी तु नहीं फिरंगी तु सच्चा जंगी नहीं फिरंगी तु नहीं फिरंगी फिरंगी को राजकुमारी नहीं मिलेगी तुनो जाद दादीना बन, मैंने तुनानी तरको कहानी कहानी आगे तुझे खुद नी आती और मुझे सुना रहे